स्वागत है आप सभी का एक बार फिर मेरे यूट्यूब चैनल में। मैं हिमांशु जोशी और आप देख रहे हैं HJ VISUALFX। आज हम बात करने वाले हैं Edius में रेंडरिंग की। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे हम Edius में रेंडरिंग करते हैं, कैसे हम रेडी प्रोजेक्ट को एक्सपोर्ट करते हैं और वीडियो में कन्वर्ट करते हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम एच टू सिक्सटी फोर कोडेक का यूज करके एम पी फोर में कन्वर्ट करते हैं, एम पी फोर में रेंडर करते हैं और किस तरह से हम एम पी ई जी में रेंडर करते हैं जो कि हमारी टीवी के लिए यूज होता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं।
तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बिन में डबल क्लिक कर लेंगे और वीडियो फुटेज को बिन में ऐड कर लेंगे। मैं यहाँ से सिंपली कोई भी वीडियो फुटेज बिन में ऐड कर लेता हूँ फ़िलहाल। जैसे मान लीजिए मैंने ये वीडियो फुटेज ऐड कर ली, तो ये मेरे पास एक वीडियो फुटेज आ गई है। तो इस वीडियो फुटेज को मुझे रेंडर करना है। तो सिंपली आप भी इसी तरह से जो भी प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं वो प्रोजेक्ट बना लीजिए। मान लीजिए मैंने ये प्रोजेक्ट बना लिया एक और ये मुझे रेंडर करना है। तो इसके लिए मैं सिंपली क्या करूँगा, फाइल में जाऊँगा, एक्सपोर्ट में जाऊँगा और यहाँ से प्रिंट टू फाइल पे क्लिक कर लूँगा। तो यहाँ काफ़ी सारे ऑप्शन खुल जाते हैं, यहाँ पे काफ़ी सारे प्रीसेट हैं। ये जो भी प्रीसेट आप यूज़ करना चाहते हैं, इसमें जो मोस्ट कॉमनली जो यूज़ होते हैं वो होते हैं H two sixty four slash A B C, ये एम पी फोर का कोडेक है, और यहाँ पे एम पी ई जी जो हमारे टी वी में चलता है। तो यहाँ पे सिंपली मैं आपको सबसे पहले इसका बता देता हूँ, H two sixty four A B C. तो यहाँ पे हम क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन आता है H two sixty four slash A B C, इस पर हमें एक्सपोर्ट करना है। तो इस पर क्लिक करके सिंपली हमें यहाँ पे एक चीज़ दी गई है, यहाँ पर आप देखेंगे तो export between in and out. तो इन और आउट अगर लगा है आपकी वीडियो में, अगर आप उस इन एंड आउट पार्ट को ही रेंडर करना चाहते हैं तो यहाँ पे चेक कर लीजिए। तो वो कैसे होगा उसके बारे में आपको सबसे पहले बता देता हूँ। जैसे ये हमारा वीडियो फुटेज है और मान लीजिए हमें सिर्फ इतना पार्ट इसका चाहिए, यहाँ तक, यहाँ तक का पार्ट हमें चाहिए, तो हम सिंपली वेरी फर्स्ट जाएंगे, आई प्रेस करेंगे तो इन लग गया। और उसके बाद जब मान लीजिए हमें यहाँ तक का पार्ट चाहिए, यहाँ पर कर्सर ले जाके हमें सिंपली ओ प्रेस करना है और यहाँ पे इन आउट लग गया है। तो अब जब हम एक्सपोर्ट करेंगे और इन आउट पे चेक लगाएंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक का पार्ट एक्सपोर्ट होगा। ये जो एक्स्ट्रा पार्ट है, इतना बचा हुआ पार्ट है, ये एक्सपोर्ट नहीं होगा, ये आउटपुट में नहीं आएगा, जो वीडियो बनेगी उसमें ये पार्ट नहीं रहेगा। तो आपको जितना भी एक्सपोर्ट करना है, जितना भी पार्ट आपको चाहिए एक्सपोर्ट करना है, उसमें इन आउट लगा लीजिए और सिंपली यहाँ से फाइल में जाके एक्सपोर्ट में जाके प्रिंट टू फाइल भी कर सकते हैं और सिंपली यहाँ से एफ इलेवन प्रेस करके शॉर्टकट भी यूज़ कर सकते हैं। तो एफ इलेवन इसका शॉर्टकट है। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो हमने यहाँ पे H two sixty four select कर लिया और यहाँ से भी हमने H two sixty four select कर लिया और यहाँ पे हमने ये ध्यान देना है export between in and out पे चेक लगा लिया और यहाँ से सिंपली यहाँ पे एक्सपोर्ट का एक ऑप्शन है उस पर क्लिक कर लिया। तो यहाँ से हमें एक विंडो अलग से ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको वीडियो को पाथ देना है, जहाँ पे भी आपको ये वीडियो सेव करनी है वो जगह सेलेक्ट करनी है। जैसे मान लीजिए मुझे सिंपली मैं कहाँ पर सेव करना चाहता हूँ, दिस पीसी में चला गया और यहाँ से मैंने इस फोल्डर के अंदर किसी भी एक फोल्डर के अंदर, मान लीजिए इस फोल्डर के अंदर मुझे यहाँ पे सेव करनी है, तो सिंपली मैं यहाँ चला गया और यहाँ पे मैंने फ़ाइल को नेम दे दिया, कुछ भी जो भी फाइल को नेम देना चाहते हैं, मैंने सिंपली यहाँ पर वन प्रेस कर लिया तो ये मैंने फाइल को नेम दे दिया। और यहाँ पर आप नीचे देखेंगे तो वीडियो सेटिंग, यहाँ पे प्रोफाइल हाई, इसको हाई ही रहने दें, bit rate type C B R, average bit rate eighteen M और मैक्स जो बिट रेट है ट्वेंटी एम। तो ये होगी बिट रेट। इससे नीचे भी आप कर सकते हैं, फिफ्टीन एम में भी आप कर सकते हैं, यहाँ पे जाके फिफ्टीन एम में भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, जो मर्जी आप लेना चाहते हैं। जितना आप बिट रेट हाई लेंगे उतना वीडियो का जो साइज़ होगा वो बड़ा होगा। अगर आप जितना कम लेंगे, जैसे फाइव एम में जाएंगे तो उतना छोटा साइज़ होगा, फिफ्टी एम में जाएंगे तो बहुत बड़ा साइज़ होगा। तो आप डिपेंड करता है आपके ऊपर आप कितना करना चाहते हैं। मैं यहाँ से सिंपली ट्वेंटी ले लेता हूँ, तो यहाँ पर ट्वेंटी काफ़ी है। उसके बाद आता है क्वालिटी। क्वालिटी आप कैसी रखना चाहते हैं, हाई स्पीड में थोड़ा रेंडर जल्दी होगा और क्वालिटी जो होगी थोड़ी लो होगी, और नॉर्मल में नॉर्मल है क्वालिटी, ठीक ठाक क्वालिटी रहेगी। और उसके बाद आता है सुपर फाइन, तो आप सुपर फाइन में भी कर सकते हैं और आप नॉर्मल और हाई स्पीड में भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। तो मैं यहाँ पे फ़िलहाल सुपर फाइन सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से ऑडियो सेटिंग में A A C, F D K A A C रहने देते हैं और बिट रेट three eighty four K B P S, इसको ऐसे ही रहने हम देंगे। तो यहाँ पे मैंने फाइल को नेम दे दिया है। यहाँ सिंपली मैं सेव पे क्लिक कर लूँगा तो ये रेंडर होना शुरू हो जाएगा। तो फिलहाल ये काफ़ी छोटी फाइल थी तो बहुत जल्दी रेंडर हो गई। इसी तरह से आप भी रेंडर कर सकते हैं। सिंपली आपको फाइल में जाना है, एक्सपोर्ट में जाना है, प्रिंट टू फाइल पे क्लिक कर लेना है। और दूसरा जो शॉर्टकट है, सिंपली आपने वीडियो बना ली, आपका जो पूरा प्रोजेक्ट तैयार हो गया, उसके बाद आपने इन एंड आउट लगा लिया और सिंपली एफ इलेवन प्रेस किया तो इस तरह से एक विंडो ओपन हो जाएगी। इसमें एच टू सिक्सटी फोर आप कोडेक यहाँ से जाके सेलेक्ट कर सकते हैं सिंपली, और यहाँ से एच टू सिक्सटी फोर अगर आप यूट्यूब के लिए या फिर और कोई प्लेटफॉर्म पे वीडियो डालना चाहते हैं तो सिंपली एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आप टीवी पे देखना चाहते हैं तो यहाँ पे एम पी ई जी सेलेक्ट कीजिए। एम पी ई जी में प्रोग्राम स्ट्रीम, एलिमेंट्री स्ट्रीम हमें सेलेक्ट नहीं करना है, हमें M P E G to program stream select करना है। और यहाँ पे ये देख ध्यान देना है कि चेक लगा होना चाहिए और यहाँ से सिंपली एक्सपोर्ट पे क्लिक कर लेना है। तो एक्सपोर्ट पे क्लिक करते ही इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे भी सेम है, उसी तरह से आपको नेम दे देना है। और यहाँ पे आप अगर देखेंगे नीचे वीडियो सेटिंग्स में तो करंट सेटिंग it means nineteen twenty ten eighty जो प्रोजेक्ट का साइज़ है उसके अकॉर्डिंग ही ये रेंडर करेगा। और उसके नीचे आती क्वालिटी। क्वालिटी में आप आपकी मर्जी है, हाई स्पीड यानी कि सबसे लो, सबसे जल्दी रेंडर होने के लिए, नॉर्मल, फाइन और सुपर फाइन। तो सुपर फाइन मैं ज़्यादातर सुपर फाइन रखता हूँ, तो आपकी मर्जी है। बाकी एवरेज बिट रेट मैंने आपको बताया फिफ्टीन एम काफ़ी है, बेस्ट है।
उसके बाद आती है बारी यहाँ पर ऑडियो सेटिंग की। तो ऑडियो फॉर्मेट में तीन ऑप्शन आते हैं M P E G one audio layer two, linear P C M और डॉल्बी डिजिटल। तो लीनियर पी सी एम और डॉल्बी डिजिटल क्या है, काफ़ी हाई क्वालिटी की ऑडियो है, तो ये कई टीवी में सपोर्ट नहीं करती हैं। तो जहाँ तक मैं यूज़ करता हूँ, मैं ज़्यादातर ये वाली M P E G one audio layer two select करता हूँ ताकि हर टीवी में ये सपोर्ट करें। और चैनल स्टीरियो ही रहने देंगे, बिट रेट हम three three eighty four K B P S ही रहने देंगे। इतना करने के बाद सिंपली यहाँ पर हमने फाइल को नेम दे देना है, जैसे सिंपली वन, और यहाँ से हमें सेव कर लेना है। तो सेव करते ही ये रेंडर होना शुरू हो जाएगा। तो आपके फाइल के अकॉर्डिंग टाइम ये लेगा, जितनी बड़ी आपकी फाइल होगी उसके अकॉर्डिंग ही ये टाइम लेगा। तो इस तरह से आप अपनी वीडियो को रेंडर कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो please like, share and subscribe.